कई सारे लोग सोचेंगे ब्रह्मास्त्र वाली सीरीज किदर गई तो काई स्टेंशन मतलो वो भी सीरीज आने वाली है लेकिन उस से पहले इस स्टोरी को देखो ये सीरीज दो पार्ट की होगी पहला पाट अभी आ रहा है, दूसरा पाट आपको जल्दी मिल जाएगा और इस सीरीज की दोनों वीडियो आपके दिल को छू जाएगी और सबसे important बात, literally सब्सक्राइबर बढ़ना बंद हो गया है लास्त तीन महीने में हम लोगों ने 20,000 सब्सक्राइबर भी गेन नहीं किया है प्लीज गाईस सब्सक्राइब कर दो यार चैनल की ग्रोध खतम हो गई है, तो प्लीज सपोर्ट करो अपने नए दोस्तों में वीडियो को शेयर करो क्योंकि हमारी वीडियो हर तरह के लोग देख सकते है आज के वक्त में आपने सुना होगा आज का जमाना सिर्फ पैसो का है पैसो के लिए भाई भाई का दुस्मन हो गया है लेकिन ये बात 100% सही नहीं है कुछ ऐसे भी लोग है जिनके लिए पैसो से जादा प्यार इंपोर्टेंट है लेकिन आज कल ऐसे रिस्ते देखने को बहुत कम मिलते हैं चारों और सिर्फ दंगा, फसाद, लड़ाई, जगड़ा और धोखा है आज हम लोग दो भाईयों की कहानी देखेंगे जो एक दूसरे के लिए क्या कुछ कर सकते हैं और एक दूसरे के खिलाफ क्या कर सकते हैं भाईया उठो ना भाईया, कितना सोते रहते हो आप हम को देखिए, हम कपका उठ सुके हैं आपसे छोटे हैं, मगर आपसे ज़्यादा समझदार है पापा मम्मी कब से इंतजार कर रहे हैं आपका नीचे खाने पे, मगर आप उठी नहीं रहे हैं, उठीए ना भईया, उठीए ना बोलो बंटी, क्या हुआ भाइया होगा क्या उठिये ना बहुत देर हो गया मम्मी डाट रही है बोल रही है कब खाना खाएगा कब ओफिस जाएगा अरे बंटी तुमको तो पताई है मम्मी डाटते ही रहती है कभी प्यार ही नहीं करती नहीं भाईया ऐसा मत बोलो मम्मी तो बहुत प्यार करती है हाँ क्यों नहीं मम्मी तो सिर्फ तुमसे प्यार करती है भाईया ऐसा नहीं है मम्मी सिर्फ हमसे प्यार नहीं करती है आपसे भी प्यार करती है और अगर आपको लगता है कि सिर्फ हमसे प्यार करती है तो मेरे पास इसका भी solution है हम मम्मी की जान है मगर आप तो मेरी जान हो भाईया मम्मी हमसे प्यार करती है और हम आपसे तो देखा आजाए मम्मी आपसे भी प्यार करती है बंटी, तुम बहुत बड़े हो गए हो बहुत बड़ी बात कर दी तुमने भाईया, हम कौन सी बड़ी बात कर दी है हम तु सिर्फ बात कर रहे है कुछ नहीं बंटी, चलो ठीक है, चलिए गुड मॉर्निंग मम्मी, गुड मॉर्निंग पापा, गुड मॉर्निंग केशब, गुड मॉर्निंग केशब बेटा, लेकिन केशब बेटा, मैं तुम से बहुत नाराज हूँ, तुम कितना सोते रहते हो, मम्मी आपको तो पता ही है, काम का बहुत प्रेशर रहता है, उठना भी लेट हो जाता है, लेकिन आप चिंता मत करो, मैं जल्दी इन सब को ठीक कर दूँगा हाँ मम्मी, भाईया को मत डाटो, हम भाईया को डाट सुनते नहीं देख पाएंगे हाँ हाँ, आ गए भाई के रक्षक बेटा केशव, नास्ता कर लो, जल्दी से ऑफिस भी जाना है जी पापा, बस दस मिनट दीजिए पापा, हम भी जाएंगे, ले चलो ना बंटी, अभी तुम छोटे हो, अभी तुम नहीं जा सकते हो, एक बार तुम बड़े हो जाओ, फिर चलना हाँ बंटी, पापा ठीक बोल रहे है, तुम पहले बड़े हो जाओ, फिर चलना हमको तो आप सबका समझी नहीं आता है, जब मस्ती करूँ, तो कहते हो बड़े हो गए हो, और जब काम करना चाहता हूँ, तो कहते हो छोटे हो करूँ तो करूँ क्या, हमको जाना है, जाना है, जाना है, हम तो जाएंगे, ले चलो हमको अच्छा बेटा पहले इन्हें जाने दो, मैं तुम्हें किसी और के साथ भेज दूँगी नहीं हम अभी जाएंगे, हमको अभी जाना है अरे सुनिये, आप निखलिये, मैं इसे समझा दूँगी नई, नई, रुको, रुको, नई, जाओ, रुको, हम भी जाएंगे ममी, हम जाएंगे, हमको जाना है, हम जाएंगे, ले चलो हमको देखो बंटी, तुम अभी सच में छोटे हो, तुम बड़े हो जाओगे, तब आफिस जाना और काम करना, और तब मैं तुमें कभी भी मना नहीं करूँगी, अगर तुम अभी आफिस जाओगे, तु पापा को काम करने में दिक्कत होगी बेटा, सभी तुमारे पीछे लगे रहेंगे, तो काम कब करेंगे, हमको ये सम नहीं पता, हमको जाना है, हम जाएंगे, तुम जिद क्यों कर रहे हो बंटी, तुमें तो मालूम है, कल मैं, तुम और पापा बाहर जाने ही वाले है, कल चले जाना, आज किस बात की जिद है, हमको जाना है, आप लोगों का हर बा का है अम जब भी बाहर जाना चाहते हैं आप लोग हमको जाने नहीं देते हैं आज तो हम जाएंगे चाहे कुछ हो जाएं नहीं तो हम भाग जाएंगे पंटी ऐसी बाते भूल के भी मत करना ठीक है नहीं करेंगे लेकिन हमको बाहर जाना है मम्मी जाने दोना मतलब तुम नह पर जाना ही जाना है, तो एक काम करो, योगेस के साथ जाओ, और गरीबों को खाना खिला देना, ठीक है मम्मी, हम योगेस के साथ जा रहे हैं, अभी नहीं जा रहे हो तुम, क्या, क्यों, हम जाएंगे, पहले पढ़ाई करो, फिर चले जाना, नहीं, हम अभी जाएंगे, दे आजकल बहुत बोल रहे हो तुम चुपचा पढ़ाई करो मम्मी पढ़ाई लिखाई हो गई अब मैं जा रहा हूँ योगेश के साथ योगेश खाना मैंने गाड़ी में रखवा दिया है ध्यान से जाना और सभी गरीबों को खाना खिला देना मैं आप मुझे भरोसा रखिये मैं सभी को खाना खिला दूँगा और बंटी का अच्छे से खयाल रखूँगा योगेश तुम पे भरोसा इसलिए तो तुम पे बंटी की जिमिदारी सौप रही हूँ जितने अच्छे से तुम बंटी का खयाल रखोगे, उतने अच्छे से कोई और रखी नहीं सकता, मेरा बंटी सभी से भले ही थोड़ा अलग है, लेकिन दिल का बहुत अच्छा है हाँ मैम, बंटी दिल से बहुत अच्छा है ममी, आप योगेश की चिंता मत करो, मैं उसका अच्छे से खयाल रखूँगा, उसे रोने नहीं दूँगा, और अगर वो रोएगा, तुसे लॉली पॉप दूँगा, और उसे बोलूँगा, चुप हो जा योगेश बंटी, तुम कितने अच्छे हो, तुम मेरा कितना खयाल रखते हो, वैसे बंटी, कौन से फ्लेवर का लॉली पॉप है योगेश तो साचे में लॉली पॉप मांग रहा है, लेकिन हम लॉली पॉप तो कब का खा गए, अब इसको क्या बोले योगेश, अभी लॉली पॉप नहीं खाना है, जब तुम रोने लगेगा तब तुमको देंगे, ठीक नई, नई बंटी, अभी दो, अभी खाएंगे अभी खाएगा, ये देखो, जादू, जादू, गायबो गया लॉली पॉप गया, अब सिधा साम में मिलेगा लॉली पॉप बंटी, तुम कब सुदरोगे, कब तुम बड़े बनोगे बंटी लोग फिर सुरू हो गया, जब काम हो तो छोटे बन जाओ, और जब मस्ती हो तो बड़े बन जाओ, हम क्या करें बंटी, एक काम करो, हम मिलके पढ़ाई करते हैं नहीं योगेस, चलो, अब दिबाग मेरा मत खराब करो योगेस, ध्यान से जाना जी मैम देखो बंटी, पहुँच गए योगेस, ये लोग कौन है, और यहां क्यों बैठे रहते हैं बंटी, क्या तुम्हारे पास घर है योगेस, लगता है तुम्हारी भी यादास्त कमजोर हो गई है अपना घर तो है न, उसमें तुम भी तो रहते हो हाँ बंटी, तुम्हारे पास घर है, मम्मी पापा है अच्छे अच्छे खिलोने है, कपड़े है, खाना है तुम्हारे पास सब कुछ है बंटी, मगर जरूरी नहीं सब के पास सब कुछ हो दुनिया में ऐसे बहुत लोग है, जिनके पास सब कुछ नहीं है उन्हें अपनी जिंदिगी कमियों में गुजारनी पड़ती है अंकल आपके पास सब कुछ नहीं है मेरी तरह आपके पास घर नहीं है अंकल नहीं बेटा हमारा दिन यहीं सड़क पे सुरू होता है और यहीं सड़क पे खतम हो जाता है अच्छा अच्छा अंकल इसका मतलब ये सड़क आपकी है अरे अरे नहीं बेटा अच्छा मजाक कर लेते हो अरे नहीं नहीं भईया ऐसा कुछ नहीं है बंटी मजाक नहीं कर रहा बंटी बाकियों से थोड़ा अलग है उसने सच में मान लिया ये सड़क आपकी है हमारा बंटी दिमागी रूप से भले थोड़ा छोटा रह गया मगर दिल से बहुत बड़ा है फीर छोटा बड़ा, यो गेस तुम भी अरे नहीं बंटी, मैं कुछ और कह रहा था भाईया, आपको भूक लगी है? हाँ बंटी, लगी तो है आप चिंता मत करो, हम है ना, हम सब को खाना खिलाएंगे बंटी, तुम बहुत अच्चे हो, खिलाओ खिलाओ भाईया, आप खाओ Thank you, बंटी भाईया, आप भी खाओ Thank you, बंटी हम एके करके सब को खिलाएंगे, सब लोग अराम से खाना भाईया, आप लोगों ने अच्छे से खाया, पेट भर गया सबका हाँ बंटी, हम सब का पेट भर गया बंटी, तुम बहुत अच्छे हो, बहुत समस्दार हो, हमेशा खुस रहो भाईया, हमको खुसी नहीं चाहिए, हम तो बहुत खुस है लेकिन मेरा भाईया केसब बहुत टेंशन में रहता है दिन भर बस काम काम और कामी करता है पता ने इतना टेंशन क्यों लेता है सब कुछ तो है हम लोग के पास पिर पता ने इतना काम क्यों करता है केसब भईया हमको बहुत खुश रखता है मगर हम केसब भईया को खुश नहीं रख पा रहे हैं पापा और केसब भईया सब कुछ देते हैं हमको लेकिन हम उनको खुशी नहीं दे पा रहे हैं आप हमको नहीं भईया को आसिरवाद दो अगर केसब भईया खुस हैं तो हम बहुत खुस हैं केसब भईया कहते हैं हम उनके जान है मगर केसब भईया भी मेरे जान है उनकी खुसी के बिना हम भी खुस नहीं रह पाते हैं उनके सामने तो हम हसते रहते हैं मगर जब भी वो टेंसन में होते हैं तो हमको भी रोना आता ह अरे ओ भाईया आप क्या कहते हो बंटी दिमागी रूप से पीछे रह गया, कौन कहेगा ये पीछे रह गया, बंटी हम सबसे आगे है, आज के जमाने में लोग पैसों के लिए रिस्ते भूल जाते हैं, मगर बंटी रिस्तों के लिए पैसे भूल रहा है, बंटी मेरी बात हम याद रखना चाहे कैसी भी सिचुएशन आ जाए अपने भाई को कभी मत भूलना और हमारा आशिर्वाद है तुम दोनों भाईयों की जोड़ी कभी ना तूटे एक दूसरे में इतना ही प्यार बना रहे और सिर्फ तुम्हारा भाई नहीं तुम सभी खुस रहो ठैंक्यू भाईया आप भी बहुत अच्छे हो आप भी खुस रहो चलो बंटी अब घर चलो और वैसे भी तुम्हें मुझे लॉलीपॉप भी खिलाना है योगेश तुमको अभी भी याद है हम तो कपका भूल गए हमको याद नहीं है हम कपका है तुमको लॉलीपॉप खिलाएंगे हम कौन कहता है तुम पीछे रह गए असली बिजनसमेन तो तुम हो काम भी करवालिये और पैसे भी नहीं दिये मम्मी पापा क्या सारी पैकिंग हो गई हाँ केशब सारी पैकिंग हो गई बस निकलना है अब भाईया तुम भी चलोना बहुत मज़ा आएगा तुम क्यों नहीं जा रहे हो सिर्फ हम तीनों जा रहे हैं चलोना भाईया बंटी मुझे पता चला तुम कल बाहर गए थे हाँ भाईया गरीबों को खाना कि लाने गए थे अब ये मत बोलना कि मत जाओ जब कल तुम बाहर गए ही हो तो आज क्यों जा रहे हो नहीं भईया हम जाएंगे हमको जाना है भईया अरे कोई बात नहीं जाने दो इसे अच्छा मम्मी बताओ हम लोग कहा कहा जाएंगे देखो बंटी पापा को दूसरे शेहर में काम है तो सबसे पहले पापा अपना काम निपटाएंगे उसके बाद होटेल में आएंगे कुछ देर आराम करेंगे फिर लंच करने के बाद हम लोग घूमने जाएंगे क्या मम्मी हम छोटा भीम देखेंगे अरे मेरे बंटी, छोटा भीम तो तुम घर पे भी देख सकते हो, हम लोग बीच पे जाएंगे, सैंड कारसल बनाएंगे, समुदर में डुपकी लगाएंगे, उसके बाद हम लोग अम्यूजमेंट पार्क जाएंगे, फिर वहाँ पे बड़ी बड़ी राइट्स पे बैठें हाँ मम्य, सच में हम लोग अम्यूजमेंट पार्क जाएंगे, हाँ बंटी जाएंगे, तुम लोग प्लैन तो कर रहे हो, लेकिन मैं पहले ही बता देता हूँ, अगर मेरा काम लंबा खिच गया, तो सारा प्लैन धरा का धरा रह जाएगा, तुम्हारा तो हर बार का यही है काम काम और सिर्फ काम, केशव को बोलो ना, वो कर देगा, हाँ पापा, मम्य ठीक बोल रही है, अगर आपको हेवी लोट पड़ रहा है, तो आप मुझे बताओ, मैं कर दूँगा, हमको बताओ, हम भी कर देंगे, हाँ पापा, बंटी को बताओ, बंटी कर देगा, आज कल बहुत समझदार हो गया है, अभी तो कुछ खास काम नहीं है, अब हमें निकलना चाहिए, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी, आज तो हमको बहुत मजा आने वाला है, चलो चलो जल्दी चलो, चलो जल्दी गाड़ी में समान रखो, हमको जाना है, केशव, ये टायर तो पं पापा भाया को मत डाटो, नहीं तो हम आपको डाटेंगे अरे नहीं नहीं बंटी, तुम चुपो जाओ, पापा नहीं डाट रहे मुझे, वो तो बस मुझे मेरी गलती बता रहे हैं पापा स्वरी, मैं आगे से ध्यान रखूंगा आगे तो तुम ध्यान रख लोगे, मगर अभी क्या करना है, कैसे जाएं? पापा, आप और मम्मी दूसरी वाली कार से चले जाओ, मैं बंटी को घर में रख लेता हूँ, वैसे भी वो कल बाहर गया था, रोज बाहर जाएगा ये सही नहीं है उसके लिए भाईया, हमको जाना है, जाने दो ना भाईया बंटी, मुझसे प्यार करते हो? हाँ भाईया, जान से भी जादा तो फिर मेरी बात माल लो बंटी ठीक है भाईया केशव, घर का खयाल रखना आपने इतने सारे गार्ट्स लगा के रखे हैं पापा घर को क्या ही होगा बेटा बंटी, अपना खयाल रखना ओके मम्मी आओ, अंदर चलो बंटी भाईया, आपको पता था ना हमको जाने का बहुत मन था मगर आप हमको जाने नहीं दिये भाईया आपको ऐसा नहीं करना जाये था भाईया, हमको जाना था वाए अम्यूजमेंट पार्क जाते बड़ी-बड़ी राइट पे चड़ते खाते, पीते, बीच पे जाके सैंड कार्सल बनाते देखो बंटी, ऐसे रोज-रोज बाहर जाना ठीक नहीं है तुमारे लिए हो सकता है तुमारी तब्यद खराब हो जाए अगर तुमारी तब्यद खराब हो गई तो हमारा क्या होगा बंटी इसलिए मैंने तुम्हें रोक लिया भाईया, आप हर बार हमको बहला फुसला लेते हैं लेकिन आप ये ठीक नहीं करते हैं भाईया मैं सोच रहा था तुम्हें एक गिफ्ट दूँ मगर तुम्हें तो लगता है मैं तुम्हें बहला फुसला लेता हूं तो छोड़ देता हूं नई नई भाईया आप बहुत अच्छे हैं हम तो मजा कर रहे थे बता बता कौन सा गिफ्ट मम्मी पापा तुमको छोड़ के गया है लेकिन तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट लेके आएंगे इतना बड़ा गिफ्ट जो तुम्हें आज तक कभी नहीं मिला होगा सच में भाईया इतना बड़ा गिफ्ट हाँ इतना बड़ा गिफ्ट अब तो मेरा बंटी खुश? बहुत खुश आप लोगोंने सुना होगा किसमत बड़ी कुत्ती चीज है साली कभी भी पलट जाती है इस बात में कई हद तक सच्चाई है सच में किसमत कभी भी पलट जाती है आपके बुरे दिन कभ अच्छे बन जाए और आपके अच्छे दिन कभ बुरे पता ही नहीं चलता अब इसी फ इन दो बच्चों के सर से हटने वाला है केशव के मम्मी और पापा का सफर सुरू तो हुआ था लेकिन अपने मंदिल तक पहुंच ना सका रस्ते में उन्होंने अपनी जान खो दी लेकिन बेचारा केशव ना रो सकता है ना हस सकता है उसे खुद को तो समहालना ही है मगर अपने भोले भाई को भी समहालना है बन्ती याद करो मैंने तुम्हे कहा था ना पापा मम्मी एक बहुत बड़ा गिफ्ट लेने जा रहे है तुम्हारे लिए सर्प्राइज है अब देखो बड़ा गिफ्ट है तो लाने में तो टाइम लगेगा न बंटी लेकि तुम सोचो मत वो जोनों जल्दी आ जाएंगे और अगर लेट भी हुआ तो मैं हूँ न तुमारे पास भाईया तुम हो तो हमको किसी भी चीज़ का डर नहीं लेकिन भाईया हमको मम्मी पापा की बहुत यादार रही है उनसे मिलना है एक काम करो भाईया फोन पे बात करा दो मेरा अरे बंटी मेरे दिमाग से निकली गया पापा का तो फोन खराब हो गया इसलिए फोन भी नहीं लग रहा है हाँ तो फिर मम्मी को फोन करो हमको मम्मी से बात करना है अभी बात करेंगे पोन करो जल्दी से बंटी बंटी सांथ हो जाओ बंटी मेरी बात समझने की कोशिश करो अभी बात नहीं हो सकता है लेकिन जब भी बात होगी मैं तुमसे बात करवा दूँगा नहीं भाईया हमको बात करना है मम्मी से मिलना है पापा के साथ ओफिस जाना है कब आएंगे बताओ भाईया नहीं बताओ हमको जाना है कब आएंगे वो लोग हमको कोई गिप्ट नहीं चाहिए वो जो बड़ा गिप्ट है छोड़ते वहीं पे लेकिन वो लोग जल्दी आ ज होगा चलो आओ देखते हैं अरे केसब बेटा कैसे हो अंकल आंटी आप दोनों यहां क्यों कुछ खास अरे बेटा तुम्हारे मम्मी पापा के बारे में सुनके बहुत बुरा लगा बेटा बहुत दुख हुआ कितने अच्छे लोग थे अब क्या करें भगवान अच्छे लो जो होना था हो गया अब बंटी को सम्हालना मेरी जिम्यदारी है आईए अंकल आईए आंटी अंदर चलके बात करते हैं हाँ चलो चलो बेटा केशब अपनों की कमी हमेशा खलती है तुम्हें तो पताई है हमारा कोई बच्चा नहीं और जब से हमने तुम्हारे मॉम डाट के बारे में सुना है ये दुख और बढ़ गया है भाईया भाईया पापा मम्मी कहां गया है अरे बेटा बंटी पापा मम्मी अभी घूमने गये हैं लेकिन जल्दी आ जाएंगे हाँ हाँ भाईया ने बताया था देखो केशब हमारी जिन्दगी में जो कमी है उसे तुम दोनों पूरा कर सकते हो और अब जो तुम दोनों की जिन्दगी में कमी आई है उसे हम पूरा करने की कोशिश कर सकते हैं हम दोनों ने तो हमेशा से ही तुम दोनों को अपना ही बच्चा माना है अंकल हमने भी हमेशा आपको अपने माता-पिता का ही दरजा दिया है बेटा क्यों न हम लोग साथ रहे और अपनी कमी पूरी करे और खुशी खुशी जिन्दगी बिताए हाँ अंकल क्यों नहीं मुझे बहुत खुशी होगी आखिर मुसीबत में अपने ही तो काम आते हैं बेटा अपने तो अपने होते हैं जी अंकल आप बिल्गुल ठीक कह रहे हैं मैं इतना अकेला हो गया था मैं आपको बता नहीं सकता लेकिन आपने मेरा अकेलापन दूर कर दिया अंकल जबसे ये हुआ है मैं सिर्फ यही सोच रहा हूँ आखिर मैं बंटी को छोड़ के काम पे कैसे जाओं लेकिन आप दोनों ने मेरी सारी मुश्किलों को दूर कर दिया अरे बेटा केशब तुम भी तो हमारे बच्चे हो तुम ऐसा मत बोलो बेटा अचा केशब बेटा ये देखो कुछ पेपर्स है इस पे तुम्हारे और बंटी के साइन चाहिए अंकल ये कौन से पेपर्स है अभी अभी जो हाथसा हुआ है उससे रिलेटेड है बेटा आज से हम लोग यहीं रहेंगे तुम्हारे लोकल गार्डियन बनके बस उसी के पेपर्स है तुम इस पे साइन कर दो नहीं तो हो सकता है पुलिस हमें पकड़ के ले जाए चोर समझ ले अरे नहीं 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 अंकल आप दोनों चोर कैसे हो सकते हो आप तो हमारे परिवार का हिस्सा हो मैं खुद इंस्पेक्टर से बात करूँगा कोई जरूत नहीं है इनसा पेपर्स की अरे केसब रुको सुनो मेरी बात अभी तुम पुलिस स्टेशन जाओगे बात करोगे फालतू का टाइन क्यों वेस्ट करना तुम साइन कर दो मैं फोटो खीच के इंस्पेक्टर को भेज दूँगा हाँ बैया कर दो ना क्यों जा रहे पुलिस स्टेशन ठीक है ठीक है कर देता हूँ ये लो यहां तुम कर दो और इस जगा पे बंटी करेगा अहां मेरा तो हो गया लो बंटी यहां पे तुम साइन कर दो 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 हम तो तुम से बढ़िया साइन करेंगे लिजी अंकल, हो गया साइन चलो, ये काम भी हो गया अंकल, अब आप आ गये हो तो मैं आराम से काम पे जा सकता हूँ हाँ केशब, आराम से जाओ मैं घर पे हूँ, मैं तुम सब के लिए खाना बनाऊंगी, ओके बाई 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 या केशब बेटा, मुझे चिप्स खाने का बहुत मन कर रहा है एक काम करो, यही थोड़ी दूर में दुकान है वहाँ से ले आओ जी आंटी, अभी लेके आता हूँ अंकल, गाड़ी की चाबी दीजिए अरे केशब, मुझे थोड़ा बाहर जाना है तो तुम पैदल चले जाओ न ठीक है अंकल, कोई बात नहीं आप चले जाओ कार से आंटी, वैसे मैं जाही रहा हूँ तो यह बता दो, और कुछ भी लाना है तो वो भी लेता आओंगा नहीं बेटा, अभी तक जितना मुझे याद है कुछ लाने की जरूरत नहीं है तुम बस चिप्स ले आओ अगर कुछ घटेगा, तो बात में ले आना ठीक है आंटी, मैं भी के लिए चिप्स ले आता हूँ जल्दी जाके चिप्स ले आता हूँ उसके बाद बंटी को खाना भी खिलाना है और फिर ओफिस भी जाना है केसब भाईया रुकिये कौन? अच्छा योगेश तुम हाँ योगेश, बोलो क्या हुआ केसब भाईया, ये जो कुछ भी हो रहा वो सही नहीं हो रहा है मैं कुछ बोलता नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है सुरू में जब अंकल अंटी आय थे तब कितनी इज़त से बात करते थे मगर अब तो उन्होंने आपको नौकर बना दिया है आपकी गाड़ी की चाभी आपको देने से मना कर दिया मुझे इनके इरादे ठीक नहीं लगते है योगेश, बन करो अपनी फालतु बखवास हमें ये नहीं भूलना चाहिए जब हमें इनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी तो ये हमारे साथ थे अंकल अंटी ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है और इसके बदले वो मुझे थोड़ा बहुत काम करवा भी लेते है तो क्या दिक्कत है ये तो हमारे परिवार का हिस्सा है इस घर का नौकर तो मैं हूँ तो ये लोग मुझे काम क्यूं नहीं देते आपको क्यूं भेजते है जब अंकल आंटी मुझे कोई काम सौपते है तो मैं चाहूं तो तुम्हें सौप सकता हूँ लेकिन नहीं सौपता हूँ न तब तो तुम नहीं बोलते के से भाईया बदल गए मुझे काम नहीं देते है देखो भाईया छोटी मूँ बड़ी बात मगर मेरी बात मान लो इन लोगों को वापस भेज दो कौन यहां रहेगा और कौन नहीं इसका फैसला मैं करूँगा तुम नहीं योगेश तुम अपना काम करो और मैं भी अपना काम कर रहा हूँ सौरी भाईया आखिर आप दोनों कैसे इंसान हो जिसने आपको अपने परिवार का हिस्सा बनाया रहने के लिए घर दिया और माबाप का दरजा दिया आप उसे ही नौकरों की तरह रख रहे हो भूलिये मत ये घर उनीका है वो जब चाहे आपको यहां से निकाल सकते है दो कोड़ी के नौकर जबान तो तेरी कैची की तरह चलती है आखिर तेरी हैसियत क्या है इस घर में तू सिर्फ एक नौकर है और नौकर बने रह मालिक बनने की कोशिश मत किया कर और तू जिसे घर का मालिक कह रहा है अब वो इस घर का मालिक नहीं है केसब का इस घर पे काम पे कहीं भी कोई हिस्सा नहीं हमने सब कुछ अपने नाम कर लिया है अंकल आंटी आप ये क्या बोल रहे हो केशव और बंटी की जिन्दगी दिन बदिन और खराब ही होते जा रही है पहले उन्होंने अपने मॉम डैट को खो दिया फिर एक अंकल आंटी मिले मगर उन्होंने भी उन्हें धोका दिया केशव और बंटी के अंकल आंटी उन दोनों को घर से निकाल देंगे मगर क्या होगा आगे अगर आपको तुरंद जानना है कि आगे क्या होगा तो डिस्कॉर्ड जॉइन कर लो लिंक आपको description में मिल जाएगा discord पर मैं खुद आऊँगा और आपको बताऊँगा आगे वाले पार्ट में क्या होगा and आप लोगों से सच में request please subscribe कर दो growth खतम हो गई है and इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको best लगा जरूर से comment करना and एक like भी कर दो and share जरूर कर दो अपने दोस्तों में